कि दोस्तों कैसे हैं आप सब्हूंद ही तो इस वीडियो में कैसे प्रॉफेशनल के तरह पॉट्रेट फॉटोस को एडिट करते हैं बहुत अगर सकते हैं तो एक बróबे लाइत रूम Tutorials का वीडियो बना ये करके तो ये रहा वीडियो तो ऐसे वीडियो से अगर आपको पसंद आता है तो hit that like button and support कीचे हमारे चैनल को अगर आप नए है तो subscribe button पर click करके तो चलिए ये है Lightroom CC तो जैसे के आप देख सकते हैं यहाँ पर धेर सारे tools है तो इसी tools को हम use करते हुए अच्छी तरह से edit करेंगे इस picture को सबसे पहले आपको देखना है composition जहाँ पर edges जो है वो equal आना चाहिए तो इसके लिए सबसे पहले हम crop करेंगे इस picture को तो crop करने के लिए यहाँ पर crop करके tool है तो इस पर एक बार tap करूँगा मैं करने के बाद यहाँ पर जो यह देख रहे आप curve देख रहे इससे rotate होता है तो देखिए ऐसे rotate कर सकते है आप pictures को usually क्या होता है अगर straight जो grid lines पर हम अगर ठीक से रखेंगे तो grid lines reference रखके बहुत सारे बार बताया हूँ कि grid lines को हमेशा use करके reference point जैसा रखकर आप edit कीजे images को तो इससे क्या होता है आपको एक professional image मिलता है तो देखें minus 2.4 degree पर मैंने rotate किया तो इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर जो locked करके है मतलब कि यह proportion जो रहता है अगर मैं size को बिल्कुल कम करने या बढ़ाने जाओ तो आप देख सकते है बिल्कुल proportion में है size तो इस चीज़ को free बनाने के लिए locked जो है इस पर एक बार tap करना है unlock होता है free movement आपको ऐसे मिलता है तो इससे क्या कर सकते है तो इसमें subject कितना है वो बिल्कुल important होता है इसके वज़े से उपर जो empty space था वो बिल्कुल waste space है तो इसके वज़े से मैंने crop down किया है तो ऐसे crop करने के बाद just tick mark पर tap करना है तो ये basic जो है crop हमारा ready हुआ है भी तो इसके बाद क्या करेंगे next है light तो यहाँ पर जो light आपको दिखाए दे रहा है तो इसके उपर tap करेंगे तो ये important role play करता है exposure हो, contrast हो, highlights, shadows जैसे change करते है यहाँ three dots जो है यहाँ से आप histogram को ला सकते है मतलब बहुत professional की तरह अगर edit करना चाहते है तो histogram से आपको धेर सरा information मिलेगा कि कितना blacks है मतलब कि कितना highlight है, कितना shadows है कितना whites है, यह सारा चीज जो है देखे, इसमें ज्यादा से ज्यादा blue color का यह जो purple blue combination का यह जो shirt है तो यह shirt का blue यहाँ पर दिखाए दे रहा है तो ऐसे reds कितना है picture में, greens कितना है and greens में भी अगर highlights ज्यादा है तो वो spikes ज्यादा रहेगा तो ऐसे आप इस चीज को use करके भी edit कर सकते है, लेकिन थोड़ा advanced है वो अलग videos में, उसके related में बताऊंगा, अगर आप चाहते है tutorial तो मुझे comment section में बता सकते है तो histogram को कैसे use करें वो अलग video में बना सकता हूं तो दोस्तों यहाँ पर हम सब जब पहला exposure पर देखेंगे, just increase a bit of exposure तो थोड़ा ज्यादा करेंगे इस exposure को 0.76 थोड़ा bright करेंगे इस image को so around 0.75, 0.76 and इसके बाद है contrast तो contrast basically देखेंगे whites and blacks के between जो image में रहता है, वो change कर देता है जैसे कि आप देख सकते हैं ज्यादा contrast अगर रखेंगे तो too much black and too much white जो है वो उटकर देखेंगा तो जितना चाहिए photo case आप से let's say 22 करेंगे थोड़ा contrast ही बना सकते हैं अगर आप matte finish वाला look देख रहे हैं तो इस चीज़ को कम कर सकते हैं तो faded look आपको मिलेगा contrast कम करेंगे तो तो बैसा भी आप कर सकते हैं again depending on your taste मैं professional की तरह कैसे edit करते हैं वो बता रहा हूँ the next one is highlights very important highlights जहां पर है देखें ये जो bright areas आप देख रहे हैं यहां पर scene में तो इस चीज़ का जो है उसमें details नहीं रहता है तो details लाने के लिए highlights को कम करना पड़ता है minus में तो आप देखते जाहिए कैसे वो change होता है मैं highlights कम करते जाओ तो तो depending on scene ज्यादा brightness है scene में ज्यादा sky है empty space है वहां से अगर आप details को recover करना चाहते हैं तो highlights को कम करना पड़ेगा तो अगर आप highlights को ज्यादा करेंगे तो bright areas है और भी bright हो जाएगा तो odd लगेगा इस image को तो हम highlights को around let's say कि minus 34, 35 करेंगे ज्यादा भी नहीं तो इसके बाद है shadows जैसा की नाम है shadows मतलब की यह जो black areas रहता है या फिर कहीं भी यहाँ पर contrast situation में यहाँ पर जो areas black deep blacks रहता है वहां का अगर shadows आप उठा कर दिखाना चाहते है तो let's increase the shadow to plus 10 and यहाँ पर next है white तो whites इसमें already बहुत सादा white है लेकिन हम इस चीज़ को थोड़ा कम कर सकते हैं minus 7 पर रखा हूँ तो हलके से थोड़ा थोड़ा change करते जाना है आपको and blacks देखिए क्योंकि मैं matte finish look इतना भी नहीं चाहता तो इसके वज़े से let's make black even black करेंगे तो minus पर जाएंगे minus 13 minus 14 ऐसे रखेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो hairs and goggles है यहाँ पर and even the watch तो इसका जो combination है वो ठीक से color में उठकर दिखाए देगा तो इसके वज़े से I have reduced the blacks मतलब की blacks और black किया हूँ तो इसके वज़े से उठकर अच्छा दिखेगा तो यह मेरा personal opinion है and personal editing जो मैं करता हूँ वो आपको दिखा रहा हूँ the next one is यहाँ पर देखे यहाँ से सब magic होगा जो matte look या फिर जो greenish या फिर muted tones का look अगर आप देख रहे है white balance को ठीक करना पड़ता है अगर ठीक नहीं है picture पर let's say कि यहाँ पर too much warm है too much hot दिखाई दे रहा है तो आप थोड़ा cool बना सकते है temperature को change करके फिलाल इस picture में almost ठीक है थोड़ा हम temperature को just minus one लाएंगे थोड़ा cool बनाने के लिए and यह next one है tint थोड़ा magenta look लाता हूँ मैं images पर थोड़ा अच्छा दिकेगा always थोड़ा magenta अगर है तो यह मेरा personal राय है and वैसे vibrance को थोड़ा increase करेंगे let's keep it to around 13-14 ऐसे रखेंगे and इसके बाद है saturation तो saturation को थोड़ा ही increase करेंगे ताकि वो background वाला जो है वो अच्छा दिखे let's say 5 तो magic कहाँ पर है यह जो mix करके आप देख रहे है यहाँ पर है सारा magic तो mix पर tap करने से तो सबसे पहला जैसे कि आप देख रहे है red तो इस picture में red color कितना है उसका changes होगा तो hue करके है देखे यहाँ पर pink है pink to yellowish गया है थोड़ा dark orange भी कह सकते है तो ऐसे कहाँ पर reds रहता है उसी को change होता है तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे है कैसे change होता है अगर magenta पिंक related जा रहा है तो pink look देगा reds कहाँ पर है वही पर change हो रहा है तो सबसे पहला हम color change करेंगे let's say कि hue zero रखेंगे और इसका थोड़ा हम saturation बढ़ाएंगे reds का let's say कि around 13 बाद में हम थोड़ा mute करेंगे अगर ज्यादा too much हो रहा है तो and luminance luminance basically dark and light बनाता है कोई भी एक single color को तो let's say अभी हम red रखेंगे ना तो इसमें red जो भी है वो light या फिर dark बनाने के लिए आप luminance को use कर सकते है तो फिलाल इसको हम थोड़ा minus two minus five पर रखेंगे luminance मतलब कि थोड़ा dark बना रहा हूँ reds को क्योंकि यहाँ पर too much bright area है तो इसके वज़ा से compensate कर रहा हूँ next one है orange तो orange यहाँ पर आप देख सकते है very important है एक color skin color जो है वो orange ही है तो इसके वज़ा से ज़्यादा भी नहीं change करेंगे let's bring it to little bit of yellowish करेंगे हम इस चीज़ को तो hue let's say two and इसका जो saturation है थोड़ा ही ज़्यादा करेंगे इसके बाद है luminance तो luminance थोड़ा light करेंगे bright करेंगे orange color को इसके बाद है yellow तो yellow भी है इस scene में अभी देखते जाएए आप एक ऐसे transform होते जाता है जैसे ही मैं change करते जाता हूँ फोड़ा green से yellowish बनाएंगे मतलब की left side ले रहा हूँ around minus 15 या 16 तक रखेंगे and इसके बाद saturation है तो saturation को ज़्यादा करेंगे आप back side जो trees देख रहे है जो paid है back side उसका color आप देखते जाएए कैसे change होता है so let me increase to 54, 55 and luminance जो है dark करेंगे मतलब की देख सकते है आप even highlights भी recover हो रहा है जैसे ही मैं greens का luminance change कर रहा हूँ back side trees जो है change हो रहा है तो देखे पहले before ये था तो अभी हम फिलाल इस पर पहुँचे है और इसके बाद है green जो green back side है majority of the area green back side ही है तो इस चीज़ को हम change करेंगे तो green को हम थोड़ा ऐसे वाला green बनाएंगे warmish green very saturated and very nice look देगा including matte finish लुक भी आएगा तो luminance तो कैसे dark वाला पेड या फिर light वाला पेड तो ऐसे आप change कर सकते है तो let's say कि यहीं पर रखेंगे तो देखे दोस्तो before image ये था and after image ये है तो यहाँ पर पहुंचे है the next one is aqua color जो कहते है aqua color इस particular image में photo में ज्यादा नहीं aqua color तो इसके वज़े से ऐसे ही छोड़ देते है the next one is blue जो यहाँ पर majority of the area देख रहे है तो इस चीज़ को कैसे change करें देखे है hue हम यहीं पर magic है अगर एक आप वो greenish blue जो आज कल famous है look अगर वो देख रहे है तो तो जैसे ही मैं negative उपर जाता हूँ blue तो आप देखते चाहिए कि कैसे look change होता है बिलकुल तो इस सेट जाता हूँ तो magenta से purple हो गया तो इस image के लिए हम minus around minus 13 minus 20 okay minus 18 पर रखेंगे तो देखे इसका color कैसे change हो गया अलग ही look आ जाता है photo में इसके बाद इसका saturation बढ़ाएंगे around 30 31 तो next pink है और यहाँ पर purple है जो magenta हम कहते है तो यह दोनों ऐसे ही रखेंगे क्योंकि इस image में ज्यादा वो color नहीं तो इसके बाद आपको press करना है done तो अभी हम before यह image था तो check कर लेते है and after image यह है तो अभी फिलाल खतम नहीं हुआ है next important है vignetting मतलब कि यहाँ पर too much bright है ना edges पर तो subject यहाँ पर है तो इसके उपर हम focus करना चाहते है तो इसके लिए हम क्या करेंगे clarity तो यहीं पर छोड़ते है dehaze it's fine अगर आप matte finish एक faded look चाहते है तो ऐसे negative उपर ले सकते है dehaze otherwise ऐसे ही छोड़ सकते है vignetting यहाँ पर vignetting है तो अभी हम इसको थोड़ा vignet करेंगे corners पर rounded corners यहाँ पर ज्यादा लोग यहीं पर छोड़ देते हैं vignetting करके vignet हो तो यहाँ से क्या करना है आपको midpoint जो है यह change करना है कैसे midpoint response करता है देखिए क्योंकि यहाँ से यहाँ तक हमको highlight चाहिए तो feather थोड़ा बढ़ाएंगे and roundness को roundness कैसे change करता हूँ वैसे vignetting change होता है and roundness को negative पर लाएंगे हम and इसके बाद है sharpness तो यहाँ पर sharpness है sharpness को थोड़ा sharpen करेंगे and noise reduction भी करेंगे हम तो sharpness को round 20 किया and यहाँ से noise reduction थोड़ा noise reduce करेंगे अगर grains है image में तो वो make up हो जाएगा वहाँ पर तो इसके बाद है यहाँ पर remove chromatic aberration इससे क्या होगा basically जो purple infringement आता है वो सारा चीज even color casting जो रहता है वो remove कर देगा तो tick करना हमेशा ना भूले आप कोई भी image से and इस सारे चीज को change करने के बाद हम पहुंचे है यहाँ पर तो यह देखिए before image यह था and after image यह है quickly snap seed पर जाना है and snap seed जाने से पहले दोस्तों अगर आप मेरे presets को खरीदी करना चाहते तो नीचे description में link देता हूँ वहाँ से आप खरीदी कर सकते है इतना time spend करने की जरूरत नहीं तो instantly मेरा presets जो है वो use करेंगे तो आपका look भी picture का look ऐसे हो जाता है यहाँ पर ठेर सारे presets बना कर रखा हूँ मैं तो instantly कोई भी अपना images हो तो एकी tap पर एकी click करने से आपको आपका image जो है होने के बाद हम जाएंगे snap seat तो quickly snap seat open करता हूँ तो यह था photo हमने edit किया तो यहाँ पर क्या करने आपको quickly tools पर जाना है tools पर portrait करके जो है यहाँ पर click करना है tap करने से जो है वो portrait का recognize करके आपको एक face spotlet जो कहते है वो लाकर देगा recognize करके देखे before ऐसा था face पर बिल्कुल dark था तो automatically वो bright कर दिया and जो other चीज है कैसा था वैसा ही है यहाँ पर धेर सरे filters है और भी अगर smooth चाहते है combo 1, combo 2 अलग-अलग है depending on your skin depending on कैसे lighting आया है अपने चहरे पर वैसे आप change कर सकते है तो basically इतना करना पड़ेगा आपको edit करने के लिए अगर नहीं करना चाहते मेरा presets भी आप खरीदी कर सकते है basically एक tutorial था Adobe Lightroom का Lightroom से Snapseed पर हमने portrait का जो है वो change किया है तो इतना tutorial अगर ऐसे tutorial आपको अच्छा लगता है तो hit that like button share किजे अपने friends के साथ तो हमें comment section में बता सकते है कि ऐसे tutorial अच्छे लगते है और भी वीडियोस बनाना है तो तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए take care everyone बाई बाई